हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC के द्वारा 2021 में geography सेक्शन से किस प्रकार के क्वेश्चन को पूछे गए और geography से कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए थे। तो उसी को सॉल्व करते हुए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि ये सेट ए और चौंसठ question, question number 64, UPSC GS paper first 2021। Question ये है कि भारत में काली कपास यानी कि काली कपास मृदा की रचना निम्नलिखित में से किसके अपक्षय से हुई है। ठीक है, तो इसका आंसर में दिया था भूरी वन मृदा, विदरी यानी कि फिशर, ज्वालामुखी चट्टान, नेक्स्ट है granite और सिस्ट, और चौथा है सेल और चूना पत्थर। आइए थोड़ा इसको इंग्लिश में देखते हैं कि question number 64, the black cotton soil of India has been formed due to the weathering of brown forest soil, fissury volcanic rock, granite and schist, slate and limestone, shale and limestone. ठीक है, यानी कि सेल और चूना पत्थर। तो इसका आंसर जो है कि बताया गया है कि विदरी, फिशर, ज्वालामुखी चट्टान, ये एकदम सही आंसर है। और देखते हैं कि इसका आंसर ये सही कैसे है। ठीक है, तो इसके लिए हमको एनसीईआरटी तथा कुछ स्टैंडर्ड बुक का सहारा लेना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं एनसीईआरटी में। ठीक है, तो ये आपकी एनसीईआरटी क्लास 11 की भारत भौतिक पर्यावरण, ठीक है, ये क्लास 11 की एनसीईआरटी है। इसका जो है कि चैप्टर नंबर 6 मृदा, ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे। अब मृदा में हम देखेंगे काली मृदाएं। ठीक है, तो यहाँ फर्स्ट लाइन ही है कि काली मृदाएं दक्कन के पठार के अधिकतर भाग पर पाई जाती हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन पे इसमें एनसीईआरटी ने बताया कि दक्कन के पठार पर अधिकतर भाग में काली मृदाएं पाई जाती हैं। अब क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन में ही पूछा हुआ है काली कपास मृदा, तो एनसीईआरटी में जैसा कि बताया कि काली कपास मृदा दक्कन के पठार पर पाई जाती हैं। तो इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले यह जानना होगा कि दक्कन के पठार की उत्पत्ति कैसे हुई। तो इसके लिए हम स्टैंडर्ड बुक कुछ रेफर करेंगे, ठीक है, और उसमें देखेंगे कि दक्कन के पठार की उत्पत्ति कैसे हुई। आइए इसमें हम देखेंगे geography के क्वेश्चन को कि भू आकृति विज्ञान अध्याय 2, और इसमें बताया गया है कि प्रायद्वीपीय भारत का उद्भव और भू आकृति विज्ञान। ठीक है, तो प्रायद्वीपीय भारत जो था जिसमें काली कपास मृदा पाई जाती है, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई। तो प्रायद्वीपीय भारत के चट्टानों का उद्भव इतने मिलियन वर्षों से भी पहले का है। ठीक है, कार्बनी काल के पहले यह भाग गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। और भूगर्भवेत्ताओं के अनुसार प्रायद्वीपीय भारत आर्कियन काल में कभी भी पूरी तरह से सागर में मग्न नहीं रहा। यह अपेक्षाकृत अधिक अटल, अस्थायी और पर्वत निर्माणकारी बलों से लगभग अप्रभावित रहा। हालांकि आगे आने वाले कालों में इसमें भ्रंशन विस्थापन हुए जो धारवाड़ गोंडवाना क्रम में नर्मदा, तापी और सोन नदी घाटियों में दिखते हैं। यह कार्बनिक काल में ही था तथा था जब दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी नदियों के बेसिन में कोयले का संगठन हुआ। क्रिटेशियस काल के तीव्र ज्वालामुखी गतिविधियों के परिणाम स्वरूप कई हजार मीटर मोटे लावा से बने दक्कन ट्रैप अर्थात भारत का लावा पठार का निर्माण हुआ। ठीक है, आपका आंसर यही मिल जाता है कि क्रिटेशियस काल के तीव्र ज्वालामुखी गतिविधियों के परिणाम स्वरूप कई हजार मीटर मोटे लावा से बने दक्कन ट्रैप यानी कि भारत का लावा पठार का निर्माण हुआ। ठीक है, और अब हम अगर क्वेश्चन की बात करें तो देखिए इसमें जैसे कि क्वेश्चन पूछा हुआ था कि काली कपास मृदा की रचना जो है कि निम्नलिखित अपक्षयण से हुई है, किसके अपक्षयण से? ठीक है, तो विदरी यानी कि फिशर, फिशर यानी कि मोल्टेन, ठीक है, जो लगभग थोड़ा सा गीला हो, ठीक है, और ज्वालामुखी चट्टान यानी कि ज्वालामुखी चट्टान के अपक्षरण से हुआ दक्कन ट्रैप का निर्माण, और दक्कन ट्रैप पे काली कपास मृदा पाई जाती है। ठीक है, जैसा कि एनसीईआरटी में भी बताया कि काली कपास मृदा की जो, जो है वो दक्कन ट्रैप पर मिलेगी दक्षिण भारत में, और वो दक्कन ट्रैप का निर्माण अभी हमने देखा कि कार्बोनिफेरस काल में यानी क्रिटेशियस काल में तीव्र ज्वालामुखी गतिविधियों के परिणाम स्वरूप कई हजार मीटर मोटे लावा से बने दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ, यानी कि ज्वालामुखी गतिविधियों के परिणाम स्वरूप। ठीक है, तो यानी कि ज्वालामुखी चट्टान, और वही ज्वालामुखी आगे चल के जब ठंडे हुए तो वो जो है कि एक पठार का निर्माण किया उन्होंने, और उन्होंने पठा-, पठार का स्वरूप धारण कर लिया। इससे इस आंसर को हम कह सकते हैं कि ज्वालामुखी चट्टान, आ, के जो है कि अपक्षयण से दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ और उस दक्कन ट्रैप पर काली मृदा पाई जाती है। ठीक है, और ये granite और सिस्ट ये जो है कि ये दोनों एक खनिज हैं, और ये खनिज जो है कि हमारे दक्कन ट्रैप में मिलते हैं, ना कि इससे हमारे दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ। ठीक है, granite और सिस्ट, सेल और चूना पत्थर, ठीक है, ये सारे खनिज हैं और ये खनिज हमारे पाए जाते हैं दक्कन ट्रैप में। ठीक है, और दक्कन ट्रैप का निर्माण ज्वालामुखी चट्टान से हुआ जिस पर काली कपास मृदा पाई जाती है। तो आशा करते हैं आप लोग को समझ में आ गया होगा।